इस बात का दोनों टीमों को धियान डखना है आईए जब मैच की शुरुवात होगी तो आपके साथ नजार आएंगे इस वक्त अमपाइरिंग की भूमिका में अमपाइर परवेश शेक और परसाद सर बहुत ही अच्छी अमपाइरिंग की इन दोनों नहीं पूरे टोर्नामेंट में और इस वक्त संदीप पाटिल हमें नजार आ रहे हैं दिवंडी शेर के एक बहुत ही मशूर कॉमेंटेटर संदेश पाटिल जी जिनों ने मेरी बहुत सराना केती और मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला था जब आरियन चेशक में मैंने उनके साथ कॉमेंटरी की थी बिल्कुल डाउन टो वर्द परसनेलिटी हैं संदेश पाटिल उनके भाई इस वक्त हमारे बीच में मौझूद है संदेश पाटिल आरियन 11 भादवर के एक प्लियर और संदेश पाटिल की नजर बिल्कुल बास से भी तेज है मैं समत्ता उड़ते हुई चिरिया के पड़ भी गिन सकते हैं इनकी निगाहें इतनी तेज है कि अच्छिव और भावेश बावेश जिनके नाम हाइस स्कोर बनाने का रिकॉर्ड है एक इनिंग में आईए जब मैच की शुरुआत होगी तो आपके साथ जुड़ जाएंगे शुरुआती दो वर के लिए साहिल है शेल के अच्छिव और उसाचिव और भी जाएंगे राके जाएंगे इन अच्छ स्कोर भावाद विपक्ष अन्जुमन्स पोड़ा अनि यान अंतर होना रा सामना असे इल्ल, शीवर्ट तो सामना अच्छा दिवसा दील, अमान इस्पोर्ट विपक्ष डिके फाय डावलेट, नकिज विनिंग शाड अपलेला वहतल नमर दी पहाय दा मेयाल होता, नकिज अबन चॉइस के लिए लबाल होता, तो हम है अर्वन इलेवन बादवर विपक्ष अंजुमन स्पोर्ट दोन संगाधर में, नहां सामना रंगलाई, संगली मैच अपलेला पहाय ला में तीया मेधना मदे, दोनी विनर्स माजा मदे, दोनी मैच विनर्ख याड सुदा आहे तानी दोनी, या दोगांची लड़त में तनावदी रंगली अंजुमन विपक्ष अबादवर्ट, काई मैच दर्शक अना पहाय ला में, इका बाजूला सेल, मुन्ना शेक, इका बाजूला चंद्रकान, दर्शन, केवल सार के फलंदाज, एक बाजूला अमजाद, मुन्ना शेक, शेबाच शेक, यांच संग, अपलेला पहाय ला में तोई मेधना मदे, चला मैच शुरू कराइचे आहे, पंच, येस ग्रीन सिगनल, आलाओ, धिपेश, गुलनदाजी, मारगा बाजूला चंद्रकान, दर्शन, के लिजातिए, एका दावे बहुनी जाना समा धन्माना वल्लाक तैंगा दावे न संग चका ता हुग लाज़ा जाते कुटे ना कुटे जाए चांगली सुरुवात करा विलागेल करना आसाम ना पाथ सटकन्ज असल पूर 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 फाइदा उसला वालागे लंजिबंस पूर ला जर विचार के ला तरह भाव या सीजर मदे अपलेला पाहाई लामींग नंगेज कों विसर नार दी इनिंग सेयुक्त ड्रविजी त्राथर दावा विस चेंडु मदे तैने तबल ठोगले आओद्या त्याम दे दाहा शटकार तैने ठोगले यास मेदाना वरती मैच नंगले ओती गलंदास दिपेश अईला चेंडु फेस करता दस्ताना तिशे खराब लाइन अबलेला पाहलामे आली दिपेश चे मद्य मतना वाइड बॉल अतिरिक तदाव संगाचा खाते मदे जोडली जाती है अनि एका दावे न दाव लक्सुद्धा पूडसर रखते दून दावा दावा दावल गवरती दिपेश सांगला गुलंदाज आही दर्जेदार गुलंदाजी साथ तैने दो क अनि एकास दावे बर समाधान माना वल्लागे लुटिन गुटे पाहिल न दावा वीलागे लकारन पाहिल पाहिल कमदी तर्मात्र दबाव मदे पंदू कुटिन गुटे जर्विकेट मेहा लेतर अंजुमन स्पोर्ट दबाव मदे लुट लंदाज दिपेश साज्ज प्रोपर संपर का जाला नहीं है चलू डीप मेडविकेट चादिशेन एक सिंगल आवा दावा दावल कवरी एड के रिवागे लुटे न गुटे न गुटे सिंगल डबल साफ खेया आपलेला महिदन अवदी पाहाई लामी तो यह सांगली मैच महिदन अवदी रंगली व गुलंदाज दिपेश सज्ज जाला गुलंदाजी मार कवर राइताम रांद विकेट न स्टाइकिं एंड़ आवकराताजा फलं डाज स्टाइकिं एंड लाबावेशे फीन दिपेशा दोड़ासा वेखमी करचा करेचा इख लेट चाटक मार गस्त गुलंदाज तैयार चा लाए गोलंद जी मार्का वर राइटम ओर देविगेट ना यावे स्मोडा बातका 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 बासला है वरंदू छेत्रक शक्टेंदू परंदा पोचु शकत नहीं है चेंदू निगुंज लबावंदी लाइं लाइटम सबीटम सब्सक्टें लाइचिल आवेश यावेस मैनिंग फरंदू अबला पहाई बातका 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 बातका, परंदू अपर दो, मुंज अगोध जान अवा इपार वर रोछा यावे 1,2m broadly छेत्रक शक्ट ऍवrhला, यावी 15 word है कुटे ना कुटे अशीच पटके बाजीग साथ तेने करावी लागेल जर सांगल डाउसंक्या उभाराइची असेल भावेश मैनिन फोर्म अपलेला पाहाईला मेतो है गिला मैच मदे शुदा मैच विनिंग पारी तेने खेलियो दी या मैच मदे शुदा तसच कही तरी अप है समटापाट का खाया जो दाजोर दारा पील तरकेली जाते विश्वाजा जी बातने डाउसंक्या कुटे ना कुटे विचार केला डाउसंक्या दावपल का बरती आध दाबस तीरे दा दिपेश तांगली को लंदा जी करतो है अक्ता परिंतजर विचार केला राइटाम पर दाविकेड ना श्रागिंग एंड लाडव खुराता जा फलंदाज भावेश यावेश लोर फूल्डर सेचे फटका पासला जेंटू काली चेत्राक्षाग पकरला सोपाच हेल आनी संबवलाई बावेश तागे बावेश लातमत्र माघारी परता वल्लागेल लागना पर दावरी जाएंग पईलाई गशाएंटू कोटे ना कोटे अ मोट जाब सलाएंटू काली आसा मणा वल्लागेल बावेश ला माघारी परता वल्लाग्त ते कुटे ना कोटे मोटी उपलब दी वहना विला गेल बाद बढ़ संगा सादी का बावे जो गेला चशका जा फाइनल मजे असो चांगली फ़लंदा जी या मैदान वरती केली होती तो फ़लंदा आज बाद जालाई तबल पास दावा करून दाव पलग एका शटका जा समाप दिन अंदर स्थीरे अध दावा नवीन फ़लंदा आज अमजाद शेक मैदान वरती सजोल ना स्ट्राइकिंग एंदा स्ट्राइकिंग एंदा सेल फ़लंदा जग कासीव गोलंदा आज अतुष्यार सल्जा हो यिल्व दूसरे शटका ने सादी पहल शटका सांगले मना केंअ व लागल कालाान मोटी विकेट मियाली बावेचला मागला जाला contractors अरुछ अर्ष्यार चला मैच शरू कराइचा अध अतुछ सज्ज जाला गुलंदाजी मार्गावर स्ट्राइकिंग एंड अफ अलंदाज का सीप सज्ज असे गुलंदाज त्यार होते आपले रनप मदे आशा बडिल स्टैन करना पहिलाज बोल खराब लाइन अपलेला पहायला मेली पंजान करना वाइड बोल चाहर आला अतिरिक्त द अवसंग छेखाता मदे आड के लिजाती है आउपल लग एका धावे न पूड़ सरकते नौ कुटे न कुटे न कुटे जर विचार के लातर भाविक्त सरक्या पालूंदाज परन्दू यावे इस सपुनाइक दा सोडून दिलाई चेंदूला लाइन पाहाँ कुटे न कुटे तुशार यावे इस फट का जंगल है मिस्ट है मिंजाल है चेंदू कालू के पकड़ लाइन पाहाई लागना रात अबल दूसरा जट का अंजुमन स्पोड़ ला आता मत्र विनर्स गुड़ दरिया डगमकतना अपलेला पाहाई ला मीतिये दूसरा जट का लागला इतबल दाहा यादा आउसंके वर गुटी ना गुटे जर विचार के लादर सांगलक शेत्र अक्षन साथ तेने मिया जवा जवा क्यों पर विच्वा मत्र शंतते चांगल कुड़ अंग लग्राइड साथ नकीज कांबे एक्स्प्रेस साथ बुलंदास जोईल पुनेक दा तुशार स्टाइकिंग एंला तमत्र अंजा रानी नौन स्टाइकिंग एंला मुन्ना नकिज मुन्ना आला एया मोटे पटके खेया विलाक तिल दाहा दाबा दाउपल का परती दूसरे शटक मार्गस्त दाउपल कमदर चांग लेया समानावल लागिल परंतु दोन जटके लागिल त्यां जुमन स्पोडला गोलंदा आज तुशार सज़ा लाए राइट के लिजा इल चांगली गोलंदा जी तुशार चा माद्या बातु न अपलेला पहाई निटी फटके लेग दोन वाइट तागले ओटे तैनंदर चांगली लाइन पकडली फलंदा जला बात करने तीया श्मयाला आनी तैनंदर एक सिंगला लालिये स्टाइक एनला मुन्ना मोट्टा अबवान असल करना अनेक मैचेश अश्चा आहेट जा या ठीकना उन मुन्ना ने काडूं दिला अपले संगला गोलंदा जी तुशार सज्जो होईल स्टाइकिंग एनला असल मुन्ना न स्टाइकिंग एनला उन्जा तुशार राइटाम अराउंद विकेद न बाईला चेलो फेस करता स्टाना चेलो हावेते चेलो काली शेत्रक शेक आला होता मद्र क्यारी करू शगत न हुदा अनी चेलो बाउड़ी लाइंचा बाहेर गेल नकिज गुटे नकुटे आफ़र्ट्स अंगला पाहायला मेयाला केवल चा मध्यमधून परंदु धून क्यारी करू शकला नवदा चेंडु सरस्रीमारिशी चा बाहेर पड़ला साहा दावन साथी हा शटकाराला शटकारान दावपलक सुद्धा पुड सरगल सत्र दावा नकिज गुटे नकुटे मी मटलो होता मुट्टा अवणे मुन्नाचा करना याठी काना उन बरेच मैचेस मुन्नाने काडून दिले तरशीच गुलन्दाजी सुद्धा करावी लागेल सांगली बेदक मारा करावल लागेल तुशारला यावे सोडून दिले लाइन पाहावी लागेल लाइन सांगली ए स्विंग एन मिस डॉड बलालालाई सांगली गोलन नजी आत्ता परिंता अपलेला पाहाईला मियाली तुशार चा मध्यमा दून शटकर खाले नंदर सांगला कमब अपलेला पाहाईला मियाले येस अंपायर चा नेने अंती मसेल न मनना अबन सुद्धा येची दक्षता गयी चाहे गोलन दास सज्चे जाला ही तुशार पुनेग्दा यावे सब मोड़ा फटका चेंड़ू आवे तेमी स्टैमिंग जाले परिंतु चेंड़ू दावपल करती याशट करना दावपल करती याशट करना दावपल कोड़ेनकोडें विचार करनेस्ट भाग पाड ले तुशार ला तुशार ला याश एक शट करघ़ल करना और दाट बललप performing there शट करका ले कोडे नकोडें पडूट्च ieंड़ू का यसे लयाच्य नेनेस्ट आवए वालाग येल सांगला टपाहता वालागेल जर यतन वापसी कराईची असिल दर गुलंदाज तुशार सज्ज होई लगुनेगदा गुलंदाज तुशार चला थोड़ा सब वे कमी करचा करेचा आही नकीज़ तेवीज दावा धाल पलका वर्ती जाले 23 रन्स ओन बोर्ड 23 रन बने है स्कोर बोर्ड प्ले चांगली बेटिंग आता वरिंदा बहाईल अमीतिये गुलंदाज तैयर तुशार मुन्दाज ना सड़ी यावे सलके आतानके उनकाले चनल लाचेंड ट्रेवल हो तो एडीप एक्स्टा कावर चाझा दिशेन दूसरे दावे जा प्रयत्न सड़ी अंजाद सज्जो दा पर्दू मुन्ना ने ना करले एक सिंगल आवल कावरती आयर केजिए जाई एका दावे न दावल आवल कावरती लागले जाती लाचेंड दूसरे जाखे दूसाम आपने जाले आपल कावरती दावा चोगी जाले याव बड़ी लीनिंग साथी में आमधित कर तो यह मजी साती समाल उचेक राकी बांसरी ला एंक्यू बहुत बहुत धन्यवाद साहिल शील की इस वक्ता मुकबला बहुती दिल्चेस्प होता हुआ हम देख रहे हैं दो और के बाद अकुर्ण बने अब तक 24 रंस दो विकेट के नुकसान पर देखिए समय के मामले में सहीओ करना है प्लीज खेनने वाली दोनोई टीमे इस वक्ता दिपेश को कंटेनिव रखे है टीम के कैप्टन ने पहला वर लेकर आयती अब देखिए समय के लिए सहीओ करना है प्लीज दिपेश और बल्ले बाज मुन्ना दिपेश की पहली गेंद इस वर की इस बार लवर फिल टॉस दिवापर मुन्ना ने हलके हाथों से खेल दिया है कवर की दिशा में एक रन बनता हुआ इससे बीच और इस एक रन की मदश से पच्चीस रनों पर स्कोर पांचा ट्वंटी फाइव रन्स और अब श्ट्राइक पर आए हैं अमजशे का बहुती कम्माल की फॉर्म में नजर आ रहे हैं इस साल लगतार दो प्लियर आफ दी टॉर्नामेंट प्लियर आफ दी स्रीज का वाड अपने नाम हसिल किया उन्हो प्लियर आफ दी टॉर्नामेंट की दावेदारी वो पेश कर रहे हैं दी पेश की अगली गेंदा यह देखिए इस बार बड़ा हिट खिलना चाते थे गेंगई यह जमीनी सारे से डीप में विकेट में हो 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 यह देखिए दो फिल्डरों के बीच में से गेंच चले गई एक शार रनों के लिए मिलकुला जा आरियन इलेवन भादवर्ड लग नजर नहीं आ रही है जिस तरह से उन्होंने फिल्डिंग किये अपता का अगर मैं आरियन इलेवन भादवर्ड की बात करूं तो पिछले साल की एक कप की वीजेता टीम है सबापती चशा का दोहजार एक कीस को अपने नाम किया था उन्होंने लेकिन इस सीजन में बिलकुला अपनी लेमे नजर नहीं आई ये कहीं भी ये देखिए इस बार बहुत जाद आफिस्टम के बाहर तक कलाईयों के सारे से मुड़ दिया आफ सैड में वापर अमज़ शेक ने एकरन पुरा हुआ दूसरे के लिए जाना चाहते थे मुन्ना ने मना किया इस वक्त इसकोर है कुला तीस रन थार्टी रन्स वहाँ पर केवल ने बहुत अच्छी कोशिश की थी जाब मुन्ना ने डीपनेट विकेट की तरफ शौट खेला था उनके हाथों को छूकर चले गई थी गिन मैदान के बाहर अगली गेंद दिपेश की ये लो फिल टास और फिल टोल कर मारा है वापर मुन्ना ने ओहो नो बाल बीमर ये रेखियों कहते हैं न करेला उपर से नीम चला पहले ही इतने रन लुटा दिये थे गिन बाजूने उपब नो बाल इस वक्त स्कूरें 37 रन 37 रन्स मिलकुल अब इम्रा आमीर के चेहरे पर खुशी नजार आ रही है इस वक्त अंजुमन के 12 मैं पिछला मुकाबला काफी जद्दो जहत और महनत और मुशक्कत के बाद जीता था हमानी स्पोर्ट ने अगली गेंदा इस बार हो हो बल्ले को रोक लिया वाँ पर गती में परिवर्तन किया ता गेंबाज दी पेश्ट में पढ़ नहीं पाएते मुनना यही कारण तके जड़ नहीं पाए अगर आप गेंदो को पढ़ेंगे नहीं तो फिर जड़ेंगे कैसे दीपेश की अगली गेंदा इस्ट्राइक पर इस वक्ता मुनना ओहो इस बार स्वाक स्वीप करना चाते थे बैठक शॉट किलना चाते थे मुनना पूरी तरह से बीट हुए डॉट बॉल अच्छी वापसी करते हुए दिपेशा नो बॉल के बाद लगा तार अगली दो गेंदे बीट करते हुए मुनना को ओहो कमाल की गेंदा बिल्कुल चारो खाने चितते वाँ पर मुनना कुछ भी उन्हें समझ नहीं आया था इस वक्त हमझस शेक का इशारा आता हुए कितने रन बने हैं इस वक्त कुल रन बने हैं 37-37 रन्स अभी भी यहां से और दो वरकार खेलाना बाकी है देखने है वहाँ पर इस वक्त ड्रिंग्स ब्रेक की मांग की गई है दोस्तों इस वक्त आप देख रहे हैं मन ट्रॉफी 2021-22 गुलाम साबीर इर्फान शेक और अमान स्पोर्ट की देन बहुत ही खुबसरा टॉर्नामेंट पहुचाया है आपका का और एक किर्तिमान अपने नाम के हमाँ पर इर्फान शेक और अमान स्पोर्ट ने एहली बार सेटी अमर्जिंग कमेंटी का टॉर्नामेंट लाइव टेली कास्ट हो रहा है टेली विजन पर भी डिपलेस नेट्वक के माध्यम से आपको चैनल नंबर 613 टाइप करना है और घर बेटे टेली विजन पर अनंद उटाना है अमान ट्रॉफी 2021 का पिछले साल कोरोना काल के कारान ये इस परदा रद हो गई थी लेकिन इस बार नया साल नया अंदाज कल जब नियो और की शुरुआत होगी तो क्या हमें कोई एक नया चेंपियन मिलेगा ये देखना बहुत दिल्चेस्प होगा या फिर अंजुमन स्पोर्ट एक और कप अपने नाम करेगी या फिर अमान स्पोर्ट या फिर कोया नया विजेता नय साल में दिखने क्या नय साल में लिखने जारी है कोई नई टीम नई कहानी या फिर इतिहास को दुबारा जो टीमें चाहेंगी दोहरानी वो हैं जुमन स्पोर्ट और अमानी स्पोर्ट देखिए फिल्ड सजाली ने वहापर आरियन इलेवन बादवार देखिए समय के लिए स्यूग करने प्लीज दोनों टीमें चाहता वर लेकर आरेंगे इन बादवा हरेश उनका सामना करेंगे हमजाशिय कुर्फिम जी हरेश बिल्कुल तयार अशा पाटेल इस्टेंडेंट से गेंद बाजी करने के लिए अमजाश्यक को ओहो इस बार बड़ा हीट किलना चाहते थे सवाल लेकिन देखना है वहापर क्या कुछ हुआ है ओहो बोल्ड हो गए हैं अमजाश्यक का ये तिसरे बल्ले बाज ऐसे हैं जो आउट होने के बाद उन्हें पता ना चला हो कि क्या हुआ है क्या हुआ है और अब बल्ले बाजी को है है रफी का लेफट है बल्ले बाज बहुत ही घातक बल्ले बाज है लेकिन इस सिजन में अपनी फॉर्म से जूंज रहे हैं लेकिन बड़े बल्ले बास को मैं समत्ता हूँ फॉर्म में वापस आने के लिए बास एक दो बड़े हिट की जरूरत होती है वरना इस गिन मैदान पर तो इनका काफी बड़े बड़े रिकॉर्ड्स इनके नाम है यह देखिए हमसे जुड़ते हुए आरीफ हरेश अगली गिन लेकर रफीक के लिए वो इस बार बहुत ही बैतरी इन गिन बिल्कुल खोद कर निकाला था वापर रफीक ने अगर डाइरेक्ट खिलाडी के हाथ में गेंद आ जाती है और थिरू अच्छा होता तो खत्रा बन सकता तम आपर रफीक के लिए लेकिन बाल बाल बच गए देखिए समय के लिए सयोग करना है प्लीज खिलने वाली दोनों टीमे अगली गेंद आ यह देखिए इस बार छोड़ दिया था वाइट बोल का इशारा आता हूँ अंपायर पर वेशेक का बहुत ही खुबसुरत निरने इस एक रन की मदस से इसकोर आगे बढ़ता हुआ 49 रन 39 रन्स देखिए समय के लिए कोपरेट करना है प्लीज अंजुमन स्पोर्ट इस बार अच्छी गेन थी वहाँ पर लंगाफ की दिशा में बहुत नी करारा शॉट के लाथा मुन्ना ने फंबल हुआ दूसरे के लिए जा रहे हैं ओह अगर इस गेन को पकड़ लेते वहाँ पर हरेश तो फिर रफीक की पारी महीं समाप दो जाती इस बार वहाँ पर तान दिया है बल्ले बाज ने गेन जा रही है वाइड इस लॉंग आफ पर एक रन मनाएं इसके बाद की दोनों टीमें बिलकुल आपको तैयार रहना है इसके बाद की दोनों टीमें डीके फाइड अबलेट और अमान स्पोर्ट यह देखिए वहाँ पर छोड़ दिया था रफीक ने अमपायर की फैसले का इंतिजार वाइड बाल डीके फाइड अबलेट और अमान स्पोर्ट दोनों टीम के कैप्टन आपको टास बॉक्स में आका रिपोर्ट करना है इस सीनिंग के खत्म होने से पहले अमान स्पोर्ट के कैप्टन मौजूद है डीके फाइड अबलेट आपको आना है हरेश की अगले गेंदा राफीक के लिए फिल्टाव सार ये देखिए क्या ये राफीक की वापसी है क्योंके बहुती करारा हिट लगाया हुआ पर उन्होंने फिल्टावस गेंद मिलीती मानों उनकी आखों की चमा का बढ़ गई हो गेंद उन्हें फुटबोल नजर आई थी अचानक से क्योंके बहुती दूर बेज़ दिया वहाँ पर इलाके की शेयर करने के लिए गेंद को क्या रफीक इस सिक्सर के साथ अपने वापसी का बिगुल बजाएंगे या फिर अब हरेश अगली गेंद पर फिर से वापसी करेंगे इस वक्त इसकोर काफी तेजी सागे बढ़ता हुआ उन्चास रनों पर पहुंचा है फोर्टी नाइन यह देखी अब नौनाद भी हमें नजर आ रहे हैं इस वक्त अगली गेंद हरेश की ओहो इस बाहर चोटी गेंदी लेकिन पहले बल्ला चला बढ़तें वहाँ पर रफीक बीट वे डॉट बॉल अच्छी वापसी हरेश की इस वक्त चार अवर के बाद कुल्डन बने हैं उन्चास फोर्टी नाइन रन्स तीन विकेट के नुक्सान पर अब एक आखरी ओवर काना बाकी यह दिखना है आखरी ओवर किसे करवाती है वहाँ पर आरियन इलेवन भादवाड देखिए खेल की शुरुआत करनी है प्लीज अ आखरी जाए प्ला करें है प्ला के इन करें हैं है यह देकिए इस बहुत कुछ जाने या ना जाने लेकिन लोग इने जरूर जाने आईये रहीम शेक और फ़राम जाने और उनके साथ जुड़ें इस वक्त जम्मो विलकम आप दोनों का हम तहत हिल से इस्तक्बाल करते हैं मान ट्रॉफी दोहजार एकीस और बीस में आप आए बहार आई तो अन्तीम ओर लेकर आरें इस वक्त अगेंद बाज़क केवल देखने केवल कितने रन खर्च करेंगे आखरी ओवर में इस वक्त श्टाइक पर है मुन्ना इस वक्त अन्जुमनी स्पोर्ट को ये चौता जटका लगता हुआ इस वक्त ने बल्ले बाज आ रहे हैं अफाक इस वक्त हमसे जोड़े हैं नियाज मलबारी आपका तैजिल से इस्तक्बाल है अमान ट्रॉफी 2021 बाइस में नियाज मलबारी भी एक बहुत अच्छे क्रिकेटर हैं लेकिन अब एक्षन में नज़र नहीं आते हैं काफी मस्रूफयाद की वज़ा से इस वक्त नहीं बलने बाजाए हैं आफाक इस ट्राइक परें आफाक केवल की अगली गेंड इस बार छोड़ दिया ता अफाक ने वाइट बाल का इशारा तव अमपायर परसाज सरका देखिए समय के लिए सयोग करें दोनों लिए टीमे प्लीज अगली गेंड केवल की अफाक के लिए अफाक में तान दिया है ओ हो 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 अफाक का बहुती करा रहा है शोट गेंड सिदा वाडिश लंगान के बाहर छे रन बिलकुल गेंड स्लोट में थी उन्हें बेज दिया दूसरे प्लाट में अफाक नहीं बेटी फुल शॉट आता हुआ अफाक के बल्ले से और इस छे रन की मदद से स्कोर तेजी से आगे बढ़ता हुआ इस वक्त पहुचा है चपन रनों पर 56 रन्स आखरी ओर का खेल चल इस वक्त आख अगली गेंड वहां पर ये देखना है वहां पर हुच शॉट के लिए अफाक के रूप में पांच्वा जटका लगता हुआ इस वक्त अंजुमन स्पोर्ट को और अब फिर से एक बार चिंतित नजर आते हुए आमीर अंजुमन के टूल्थ मैं जी यहां अपने टीम के परफॉमन्स को लोकर काफी उतसाहित रहते हैं हर वक्त अगर मैं बात करूं आमीर की तो अब बल्ले बाजी को जा रहे हैं इस वक्त अफैसल पॉलाड देखिए फैसल जरा आपको तेज कतमों से बीच मैदान में जाना है प्लीज चलिए जरा जल्दी करें हम लोग प्लीज चला घाई करा शेरा को काफी पसंद है ये वर्ड अगली गेंदा इस बार तान दिया है रफीक ने ओहो हो ये देखिए बिल्कुल सीधे बल्ले से खेलाता च्छे रणों के लिए जब फिल्टास पर उन्होंने सिक्सर लगाया था तब ही मैंने कहा था क्या रफीक अपनी वापसी करने जा रहे हैं एक बार फिर से क्यूंके ओट फार्म ते काफी दिनों से अब जाकर अपनी ले में नजर आ रहे हैं इस मुकाबले में अगली गेंदा केवल की हो केवल की करारी वापसी बहुती अच्छी गेंद बिल्कुल ब्लाक हॉल में थी जड़ों में रखा था खोट कर निकाला रफीक ने ये देखिए रफी कर श्ट्रेक चाहते थे फैसल पॉलाइट ने मना किया उने डिके फाइड अबलेट के कैप्टन और अमान स्पोट के कैप्टन अमान स्पोट के कैप्टन हमसे जुड़ चुके हैं डिके फाइड अबलेट के कैप्टन देखिए आपको टास बोक्स में जाकर रिपोर्ट कर इनिंग के खत्म होने से पहले, अगली गेंद, इस बार फैसल पुलाड ने उटा कर खेला है लॉंग आफ की दिश्चा में और शून निका चश्मा पाहन कर फैसल पुलाड पवेलियन लोटते हुए और इसी के साथ पाच्च वर की समापती कुल रेन बने है केवल, माफ करिय केवल के काफी सारे है, 63, 63 रंस ये देखिये इस वक्ता, इस वक्ता चौसाट रनो की चुनोती है, आरियन 11 बादवल के सामने और आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, शहबाज शेक के लिए इरफान शेक का बहुत ही प्यारा सा ये तवफा, उनके बड़्डे के लिए और खुद शहबाज शेक बिलकुला सद्री और कुर्ता पाजामा में नजर आ रहे हैं, बहुती खुब्सूरत सा केकता, देखिए इस वत अब हम आज के दिए आखी मुकबले का टॉस करने जा रहे हैं, जहाँ पर खिलने वाली टीमे हैं, अमानी स्पोर्ट और डीके फार डवलेट अमान के कैप्टान इस वत अमारे साथ जोच चुके हैं, डीके फार डवलेट डीके फार डवलेट के कैप्टान आईए मैं इस वक्त टॉस के रहाज देना चाहूंगा मान ट्रॉफी में जिनोंने उनके योगदान से एक अलगी रंग बरा, वह हमारे एक अहमें स्पोर्सर रहीम शेक और राम जाने, आईए रहीम शेक जी और आपके शाप्टान आपके शाप्टान आपके शाप्टान अच्वाए आपको भी आना है प्लीज आप यह देखिए इस वक्त हम से जुदने जा रहे है रहीम शेक और फॉराम जाने जी विलक्म पस्वाक्स में आपका स्वागत है, उनके साथ महजूद है, जम्मो, देखिए रहीम शेक जी आपके मुबारा कातु से हम पास करेंगे इस सब्सक्राइब बहुत बहुत शुक्रिया नाइम शेक और फिराम जाने जी और जम्मो आपका आपको व्याप्टी डाइस पर बचने आपने टॉस जीता है क्या करने जा रहे हैं बैटिंग पहले बल्ले बाजी करते हैं कहा तक देखेंगे सब्सक्राइब करने लिए तो क्या रहे हैं क्या रहे हैं क्या सब्सक्राइब करने तो अच्छा बालिंग कम से कम रना में रोकने के कोशिस करेंगे देखिए इस मैच में तो पिंटू ने गिनबाजी भी की जो पिछला मैच अमान इस्पोर्ट जीती काफी मेहनत मुशक्त करनी पड़ी के वाल अबतिसरन के टोटल के लिए तो क्या पिक्षा है आपको अपने टीम के खिलाडियों से सबको बोलता हूं कि अपना अपना 100% देने की कोशिस करें और अच्छा खिलने की कोशिस करें देखिए पिंटू जो कि इस सीजन में कहना के अपनी फरम से जूज रहे होते हैं अप गिनबाजी की पिछले मैच के हीरो थे क्या पिंटू एक बार फिर सी अपने टीम के पिंटू बार नियुस्वरं दी टास्वाक्स बीके फाइड वालेट विन अटास एलेक्टे टू बैट फास्टा बैक टुदा कमेंटरी बाक्स शुक्रिया राके बंसरी ओंसम मैच शुरू गराइचा ही दोनी सलम वीर केवल अनी यह दैनन अनी केवल दोनी सलम वीर मैदन अबरती सच जालेत गुलंदाद फाइसल गुलंदाद फाइसल पहलाच इन टाकने साथिसाच जालाई अलका दनक्यास अदा अनी अपाहाइचा आई नकिज बैट की इंसाइट एज लागली होती है निया श्यत्रक्षा जाहता मदे चिटू वीसा ब्लास्ता परंतु जेल स लिजाते है इस सवत हमारे साथ जुड़े है रही अनसाइट जी आपका हम तो दिल से इस्तक्बाल करते हैं हमान ट्रॉफी बाइस में बहुती करीबी दोस्त है नियाज में बारी की विलकम कुलंदा जफाइजल पुना एक दस्तक्षा जाला है राइट ना ओर द विकेट ना याविसल के अतनकर उनकार लेचेंडू लाचेंडू कारपेच्छा सायन जातों डीप एक्स्ट्रा कवर लाखे आड उता है ना थे एक सिंगल फक्त दापल कवर दी एड के लिजाईल ल दापल पुट्ट सरकते दापल कवरती श्रीगनिच अजाला एक धाव दापल कवरती लाग लिए कुटे ना खुटे मोटे पटकी खाया भी लगतिल कारण चुटे दावन ची घरत असल सामना जिंकन सडी नकीच सडी के फाइड अबलेटेट हास संग सुदा अबलेला इन एक्शन मदे पुट्चा सामना मदे पाला में याव फुल टॉस अन फुल टॉल वसुल के लाएं त्याड़ी गानिक्षे द्रक्षकते ने एक जाव एक दाव पिच्छे जास्त काई समेनार नहीं ये कुटे ना कुटे मेजवानी आली होती फुल टॉस बॉल ता फटका दे किल चांगला उदा प्लंदू प्रोपर एक जुकित तो याव फटके ला करू शक्ला नहीं ता के बल फक्त नहीं फक्त एक सिंगल आपल गवर्तिया एड़ जालिये गुलंदाज वाइजल पुनाइग दा सज्ज जाला राइटाम ओर दा विकेट नहीं यावेज समटा पटका ख्याएज ओ दाबात अनि वोल्मंतित संगला संपर्ग जाला चेंडू जा तो मिद्विकेट चा दिशेन एक दाव कंप्लीट के लिजाईल अनि एकाज धावे गुलंदाज सज्ज वाइजल पुनाइग दा सज्ज जाला राइटाम ओर दा विकेट नहीं यावेज फटका सांग लाइचेंडू निगून जातो यह लोंगों चादिशन ख्याद उतायना दे एक दावतिशे वेगा न दूसरे दावेच अप्रेट नमात्रे तुन खेला जाना नहीं है एक सिंगल आंखी नेग दावल का वर्ति एड के लिजाते चार दावा दावल का वर्ति देखिए पुछी समय में हमारे साथ जुड़ने जारी है सोट अमान टौफी के करता दरता गुलाम साबीर सभी की निगाहें जुड़ी है सोट कि कम आएंगे गुलाम स है जो दा बैट अनि बॉल मंदे प्रोपर संपर के जाला ना ये चेन्ट पोईंट चादिशन ट्रेवलों दोई तो परिंद एक सिंगल पुर्णा के लिजाईल आनि या एक सिंगल न दावबल अक्सुदा पुड़ सरक्त देवले पास दावा दावल का वर्ति एक शटका ड्राव न दावन जा पात्ला करत अस्ताना चाहिए पुक्ता निपुक्ता ही क्रिका सिंग टेशन न दावादा अबल का वर्ति एक लेग मैं गोलंद आज दूसरा करम कवर सर्जो ही ला घुला गोलंद आज शुबं सर्जो हील दूसर शरकाता नहसादी स्ट्राइकिंग एन ला दयान अन्द सज्ज पहला चेंडों फेस करें ला शुबमजा अतिशे सुरेख टपा सुरेख टपा सुरेख टपा सुरेख लाइन अपले ला महितना वर्दी पाहाँ है कुटे ना कुटे गुटे है एंग अ बहुते अथ पास दाव कि अफर्द आविद गोलांदा सर्च जाल आपी नाइग दिवाय उन्लिटस अपकार कवर्ट करेंग गरका वर्द या वेसल का थानग उन्कार चाले चंडों अलचींग और का चाह जिए ने काव कोर्न सहा जाले दो गुटे ना गुटे चांगी गोलन्दाजी शुबंच्या मध्यमादून के वल्ला जब अब दरी उसला विल्ला गेल गोलन्दा सजी जालाई यावे स्मोट अपटका ख्याए जो दावे अनि बॉल मद्य प्रोपर कनेक्शन जालनाव दावटिची शाके जाले ओवर्ट्रो दर जालाई कुंते इप्रकलच दाव टाड़ी काने गेतली जाना निये फक्त एकाधावे बर समाधान माना वल्लागेल निफलन दाजनना एकाधावे नुट अब दावे नुट अब दावटिची शुबंच्या मध्यमादून साथ तेने आता मध्र मोटे फटके ख्यावे लागतिल ग का वर्थी एड के लिजाई इला कुटे ना कुटे सिंगल अनी डबल चाज खे माधाना मुटे पटके ख्याना पासन वंची टेफल जाते सर्व गोलंदाव गोलंदार शुबंपुनाइग दा सज्जा राइदाम ओर देविके ना केवल साडी यावैस्पुन एक दामोट अबटके ख्याज ओधा प्रपल ठाइमिंग साथ तालन उता मिस्पील जाली एड सांगल अक्षे ट्रक्षा इन सांगला बैकम अपलेला मैधदा ना पर दी पाहाईला म्यालाई अनी आफक्त अनी फक्त एक सिंगल अन्किन एक सिंगल दावबल नव दावा दावबल गवर्थी लागलेत दयानन सज्जा सेल गोलंदा अच्छुब अपुनाइक दा गोलंदाजी मार गवर राइताम ओर दे विकेड ना यावेस्मोटा बटके ख्याएच अधा फटका सांगला है फटका सांगला है दावादे उन जाहिल चाँ चेन यापडिल इनिक साथी में आमंत्रित करदो है या मजे साथी समाल अच्छा कि जाने काल चाँ दिवसा पस दुनाद सांगली रंग बरला या इस पर्दे मदे राकी बंसारी ला में आमंत्रित करदो है बहुत-बहुत शुक्रिया साहील शेल के आपका इस वत कुल्रन बने है अगर हम देखे तो आरियन इलेवन भादवल के वह तेरा इस वक्त तीसरा वर देखना है वहाँ पर आजीब खान आई है गिन बाजी करने के लिए पहली गेंदा बहुत अच्छी गेंदी वहाँ पर बल्ले का अंदरुनी किनारा लेकर विकेट किपर के हाथों में गई डाट बॉल देखना है याज अभी ता कमजश्रिक का इस्तिमाल नहीं किया हुआँ पर टीम के कैप्टेन मुन्ना ने एक नया ट्रम कार्ड लेकर आए है मुन्ना आजीब खान अगली गेंद एक और अच्छी गेंद वहाँ पर आजीब की खेले माँ पर लॉंगोन की दिशा में काफी करीब अकर गेंद को फिल्ड किया रिजवान ने और इस एक रन की मज़स से इस वाट इसकोर है चोगदा रन है 14 रन्स तीसरे वरका खेल चलता हुआ आजीब की अगली गेंद इस बार वहाँ पर तान दिया है लॉंगोन की दिशा में रिजवान मौजूद है वहाँ पर काफी आगे गेंगिरी थी ये रेकिये खत्रा और जी हाँ बिलकुल बहुती बहतरीन तो रोता रिजवान का बिलकुल विकेट की पर के पास पहुचा और वहाँ पर हमजद शेक ने कोई भी गलती नहीं की रन आउट कर दिया ये देखिए आप देख सकते हैं वहाँ पर रिजवान ने बहुत ही आसानी से गेंगों फिल्ड किया फिर थ्रो किया और ये देखिए इस वक्त हम से जुड़ चुके हैं शादाब अनसारी और शाहिद अनसारी मैं दोनों से गुजारिश करता हूँ कि आपको आकर वियाइपी डाइस पर बटना है और वियाइपी डाइस की जीनत को दुगना बढ़ाना है इसी बेच अगली गेंद वहाँ पर फिर से अच्छी गेंदा देखने आज शहबाज शेक का जनम दीन उनका बर्थेड़े क्या अंजुमन स्पोर्ट उने जीत का तवफा देगी देखना है वहाँ पर अंपार ने आउट गोशित क्या है बल्ले बास को काफी समय के बाद देखिए इस वक्त आप रीप्ले देख सकते हूं पर ये देखिए गेंदा बाहर की तरफ निकल रहती जी यहाँ बिल्कुल बल्ले का अंदुरू ने किनारा लेकर गई थी बहुत ही अच्छा निर्ने इस वक्त हम से जोड़ चुके हैं शाहिद अंसारी और शादाब अंसारी जी इन दोनों से ही मेरी तैदिल से गुजारी शक्या आपको वाकर व्याट पिडाइस पर बटना है और इसकी जीनत को और बलाना है इर्फान शेक आपको याद कर रहे हैं इस वक्ता अगले गेंद इस बार लॉर फिल्टाउस बना कर केला है वापर ओहो मुन्ना विल्कुल अच्छी फिल्डिंग करते वे आज पूरी तरह से अपने आपको जोक रहे हैं गेंदों उपर जब फिल्डिंग के लिए जा रहे हैं इस एक रन की मदद से स्कोर है इस वक्ता 16 रन अच्छे गिंद बाजी हम देखते हुए इस वक्ता आजिप की आज देखना है शाबाज शेक का जनम दीन है क्या अंजमन उन्हें जीत का तफ़ा देगी अगली गेंद इस बार फिल्टाउस ओहो ये देखिए हावा हावाई सिखसर एक खराब गेंदर वहाँ पर केवन ने कोई बक्षिश नहीं की गेंद बास के साथ मुल्कि लिए दिये कि पहले ही शफालो का रॉफिस्टरम के बाहर आए थे फिर अपने पैरों को पीछे की तरफ लिया और गेंद को भीज दिया मैदान के बाहर छी रन इसकोर है इस वक्त अकुल 22 रन है 22 रन्स इतने रन्च आई है यहां पर 42 अब चोटावर लेकर आ रहे हैं बहुती निरनायक उन्जाश्य का देखने हैं वहां पर गेंद के आकार को लेकर कुछ समस्या है यही काराने के अमपायर ने गेंद को बदलने की मांग किया है यह देखे बिलकुल आप अपने मुबाल स्क्रीन पर देख सकते हैं और टिवी स्क्रीन पर भी बहुती सुन्दर बिलकुल इंटरनेशनल अंदाज में सारा लेखा जो काप तक पहुशारे हैं प्रिंस मुवीज इस वक्त हमसे जूड़ चुके हैं अशोक वर्मा इनका एक बहुत बड़ा इवेंट मत देखना भूलेगा अशोक वर्मा नौशाद खान अनिल किशरवानी और अजीस सिंग की देन उत्तर भारतिये चेशा का इस इस वक्तम से जूड़ चुके हैं दिलशाद भाई और मैताब भाई आप दोनों से गुजारिश है कि आपको व्याज़ पी डाइस पर आना है सर प्लीज दोनों भाई दिखना है क्या मचाएंगे वान टौफी में तबाई अगली गेंद अमजजशेक की ओहो इस बार लेगिस्टम को छोड़ती हुई वाइड बाल इस वक्त बल्ले बाजी कर रहे हैं दरपन और उनका साथ दे रहे हैं केवल और इस वक्त हमारे साथ जोड़ चुके हैं रिजवान शेक इरिफान शेक के छोटे भाई वेलकम रिजवान शेक आपका इस्तक्बाल है अगले गेंदा लॉर फुल टास्ति उसे खेल दिया लॉंग आफ की दिशा में वहाँ पर अकील खान मौजूद है की मैन आफ अंजुमन इस वाद तमसे जुड़ चुके हैं दिल शाथ आपका हम तह दिल से इस्तक्बाल करते हैं मांट ट्रॉफी 2021-22 में अब श्टाइक पर आए है केवल यह देखे इस बार चोटी गेंदी लेकिन उसका लाब नहीं उटा पाई बल्ले बावज़ा केवल बिल्कुल अपने आप से नाखुश है वहाँ पर क्योंकि हम जशेक द्वारा इसी गेंदे बहुत कम मिलती है देखिए समय के लिए सयोग करना है प्लीज अंजुमन स्पोर्ट अगली गेंद इस बार बाहर की तरफ निकाला था बीटूब बल्ले बावज़ा बावल यह देखिए रिपले दिखाते वे प्रिंस मोविस के सिस्टम ऑपरेटर जिया बिलकुल इस बार थोड़ा सा टन ल डाट बॉल अच्छी वापसी करते हुए वहाँ पर हमज़ा शेक सिक्सर लगने के बाद अगली गेंद इस बार थेस तर्रार निकाला है वहाँ पर देखने है रहा रहा हो कमो का बाल बाल बच गए वहाँ पर केवल लेक बार की शक्ल में आते हुए एक रन यह मिलकुल यह देखिए हमज़ा शेक की यही खासियत है इस वक्ता कुल रन बने अगर हम देखे तो 32 32 रन दो विकेट के नुक्सान पर अगली गेंद इस बार यह देखिए फिर से गती में परिवरता न चक्मा दिया हुआ पर केवल को डॉट बाल यह देखिए बस चंद पलों में हमसे जोने जा रहे हैं इस वक्ता इस टूर्नामेंट के करता धरता जिनके कारण यह टूर्नामेंट आप तक महँचाया गया है वो हैं वन मैन आर्मी वन मैन शो गुलाम साबीर और उनके साथ मौजूद हैं अकील मुमीन और समीर शेक समीर दादा के नाम से हम जी ने जानते हैं आए हम तीनों का पहे दिल से स्तक्बाल करते हैं इस वक्ता अमान ट्रॉफी 2021-22 में इस बाहर उडा दिया है वहाँ पर वहाँ पर रिज्वान मौजूद है और पारीस समापदा इस वक्ता ये रेखिए गुलाम साबीर हमसे जूड़ चुके और आकील मौमिन साथ में और समीर शेक उर्फ समीर दादा आप तिनों से गुजारिश है तहे दिल से आपको व्याइपी डाइस पर आना है इस वक्ता पांच गेंदों में 32 रंच आईए आरियन 11 बादवाल को अब बल्ले बाजी को हाई है दर्शन नाई का बहुत अच्छे बल्ले बाज और बहुत अच्छी इनकी आवाज है आप जाकर आए हैं जब परस्तितियां काफी इनके विप्रीत है इस ट्राइक इस बार बड़ा हीट किलना चाहते तेवाँ पर दर्शन नाइक पूरी तरह से चक्मा खाये डॉट बाल देखिए इस वक्ता हमारे साथ जूड़ चुके हैं गुलाम साबीर अकील मौमिन और समीर शेक और फरसमीर दादा इस बार फिर से अच्छी गेंदा बीटो बल्लबाज डॉट बाल इस देखिए तीन बाल 32 रंच आईए इस वक्ता आरियन 11 बादवार को बहुती अच्छा टेलीकास आप तक महुचाती भी प्रिंस मुवीज अजीब की अगली गेंदा दर्शन नाइक के लिए लॉर्फल टास थे उसे खेल दिया है जमीनी सारे से कौक और नर की दिशा में रिजवान मौजूद है वाँपर एक रंड़ अगली गेंदा इस बार बड़ा हिट किनना चाते थे केवल पुरी तरह से बीट हुए डाट बॉल इस वक्त जीत का तौफ़ा देने जारी अंजुमन स्पोर्ट शहबाज शेट को उनके जन्म दिन के मौके पर अगली गेंदा ये देखे शरीर से टकराई और इसी के साथ इस मुकाबले को जीत लिया है अंजुमन स्पोर्ट ने मैनी मैनी कॉमरेचुलेशन अंजुमन स्पोर्ट और हाडला का अरियन एलेवन बाद्वार दर्शन नाइका दिपेश केवल और अल्टीम का अंजुमन स्पोर्ट ये लुग्ट ये लुग्ट फाल्टीम आईए मैन आप नमेच के लाड़ी मैन आप नमेच के लाड़ी इस वक्त मुन्ना आपको मैन आप नमेच के लिए आना है प्लीज मुन्ना इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं रहीम शेक और फोराम जानी और साती सात जम्मो और दिलशाद भाई भी मौजूद हैं इन सबी का हम ते दिल से शुक्री अदा करती हैं उने अपना किमती समय दिया इस टोर्नामेंट को काम्याप बनाने के लिए और इनके आने से और भी चार्शान लग गए यह देखिए मुन्ना मैना उप्दा मैच लेने को आते हुए सबसे पहले रहीम शेक और फॉराम जाने आपसे गुजारिश करूँगा कि आपको प्रॉफी देना है यह अन्नु भाई की देना उसके बाद दिल्शाद भाई मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि आपको सर्टिफिकेट देना है फलक फॉर्मडेशन की देना उसके बाद दिल्शाद भाई आपको सर्टिफिकेट देना है फलक फॉर्मडेशन की यह देना उसके बाद जम्म आपको फिस्ट वाच देना है अयूब शेक की देना अयूब इस्पोर्ट के प्रोप्राइटर बहुती खुबसरा तिरिश्ट वाच बहुत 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 शुक्रिया जम्मोज गयापका आपको गेट से बाहर के दरब जाना है ना बीच मैदान से देखिए अन्यूमन इस्पोर्ट आपको पीछे के गेट से जाना है ना के मैदान के बीचों बीच से यह देखिए आज रफीक लाइमे नजारा यही कारणा के चैरे पर हसी नजारा रही है उनके देखिए मैदान खाली करना है फैसल पुलाइडर अबाद पिर देखिए अमान स्पोर्ट आपको अपना फिल्ड से जाना है और डीके 588 आपको उपनर बैट्समन बेजना है प्लीज दिपेश ठाकूर फैम टीम है डीके 588 और गुलाम साबीर फैम टीम अमान स्पोर्ट देखिए आपको डगाउट में जाना है डीके 588 कि अधियुर्ट गुलाम साबीर इस टॉर्नमेंट के करता दर्ता 1-1-man शो वन मैं आर्मी स्वहत तमारे बीच में मोजूद है उनके लिए तो केवा लेकी शेर कहना चाहूंगा कोई शायर कोई पागल तो कोई बेपीर बन जाए कोई शायर कोई पागल कोई बेपीर बन जाए जो गुलाम साबीर की तस्वीर देखे वो खुद एक तस्वीर बन जाए आईए गुलाम साबीर आपका तो दिल से स्थक्बाल है स्वत्पा मैं ट्रॉफी में 2021-2022 उनके साथ मौजूद है केल मौमीन और स्वामीर शीक